असलाम अलेकुम का आई आप स्ब केसे हैं अई आप पूप फीख हूंगे रहाम दिल्ला पूप की दूआउं से हम भी ठीक है तो सुबह हो गई है और मैं दिखा रही हूं अपनी गाओं की हर्याली और देखे माशालला कि इतनी ट्यारी हर्याली है सरसों का पीला पन सरसों की मौन सुबह तंडी में बहुत ज्यादा क्छा लगता है तो मेरे केसे होती है और में नहीं शोचा है अपना गाउं केसा ही कि नौक अस्वे में छ चट पर गूई असम्हीन दीक्व युँस और आज हम दिलाएंगे पातिया माशाला हजरत जाफर स्कादी प्रजल्ला अनुह का पातिया तो हम दिखाते हैं कि मैं कैसे कुंडा करती हूं और आप लोग कैसे करते हैं मुझे जरूर बताईए मेरे गाउं में ऐसे ही होता है तो हम ऐसे करते हूं और आप लोग भी बताईएगा कि आप लोग के आई हो यहां कैसे माना जाते हैं लिक वहाट डूम से मनाते हैं जिसम्हें ने बनाया है और पहले हम बना लेते हैं पूरी टैल हीट हो गया और इसमें मैंने डाल दी पूरी ये देखे माशाइला बेकुल फूली फूली से पूरी बन रहे चानल closernın एक और हम बनाएंगे इसके साथ निंक कबाब और और छीन और ये ओर त्टिक्या रेशिपि मैंने मुहर्णम के टाइम मैंने दिखाया था कि हम कैसे टीकिया बनाते हैं मीठी टीकिया तो उसकी रेसिपी आप लोग देख लिएगा ये हम कैसे मनाते हैं तो टीकिया मैंने बना ली ही मीठी टीकिया और अब हम बनाने जा रहे हैं खीर के लिए मैंने चावल विवो के रख दिय जरूरत पड़ेगी तो मृची यह में जरे मेने चावल डाल दिया बदाम डाल दिया और इसा हुआ नारियल में डाला है और इसे पारें में डाल रहे हैंjos 13C टीन में भूली ने बनाया तो सब्सक्क्राइब दूद्ध दान भी फि deleane मीठी नहीं पसंद है इसे के साथ मैंने इलाइची पावडर, जाप्रान, फुहारे, घी, काजू, बादाम, पिस्ता, किश्मीस, इस सारी चीज़े मैंने डाल रहे हैं और किसा हुआ, नारियन और इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, इसे चलाते रहेंगे जब तक बिल इसे चलाए है, खौया, यह देखें, यह बन चुकी है और इसमें फिर से डाल रहे हैं, ड्राइफूट, किश्मीस, छुआरे, किसा हुआ नारियन, जाफरान, किश्मीस, फिस्ता, यह सारी चीज़े मैंने डाल दी, इसमें मैंने डाला है, मीठा से, जो खुश्बू के लि थे होने देख सकते हैं, मीठी-ठीची, मीठी के बरतन में मिनी रखे है और हम इस तरह से मनाते हि see kunda, और फातिय आप तो आप लोग मुझे कमेंड में जरूर बताईएगा कि आप लोग कैसे कुंडा मनाते हैं किसे फात्या दिलाते हैं अगर मेरी ये रेसिपी घीर की अच्छी लगी हो तो जाद जाद शीयर लाइक कमेंड करना बिल्कुल भी न भूले और गाइज अगर पसंद आए तो प्ली करना बिल्कुल भी न भूले फिर मिलेंगे अल्लह अपीज बाई टिक यार अन्हें बहुत सारा खयाल लखना दुआओं में मुझे भी याद रखना बाई